स्वर्ण के खिलाफ जो जवान लड़ाएगा उसका जवान खींच लेंगे, ये नीतीश कुमार जी को हम कहना चाहते हैं। सरकार गिरने का डर है तो जीतन राम मांझी को तुम पाल लो, हमें इससे कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन सवर्ण, जिस दिन सवर्ण के समाज से तुम वोट मांगने आए नीतीश कुमार जी, उस दिन आपको सवर्ण औकात दिला दिया लगा कि जीतन राम मांझी बड़ा कि सवर्ण बड़ा, चुनाव में याद दिला देंगे। इस प्रकार से अगर बयान देंगे जाति सूचक बात करके तो बर्दाश्त नहीं करेगा। और नीतीश कुमार को हम सीधे तौर पर कहना चाहते हैं कि अगर आप स्वर्ण प्रकोष्ठ जैसा दुकान खोल के रख ले स्वर्णों का गाली सुनवाने के लिए, तो उस दुकान को हम लोग बंद करवा देंगे। एकदम खुली चुनौती है। जीतन राम मांझी सा मूर्खों को पहले गठबंधन के ऊपर कार्रवाई कीजिए, क्योंकि वो गठबंधन धर्म का पालन नहीं कर सकता है। मैं गठबंधन में रख उनका गाली सुन मैं ताली बजाऊं, मैं हिजड़ा नहीं हूँ। जाति धर्म मेरी माँ के बराबर है, जाति धर्म पे कोई गाली देगा तो मेरी माँ की गाली गई, तो मैं माँ को भूलकर पार्टी के साथ सपोर्ट नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे पहले जाति धर्म उसके बाद पार्टी। तीन दिन का समय देता है, अगर तीन दिन तक सरकारी कार्रवाई नहीं करती जीतन राम मांझी के खिलाफ तो हम सैकड़ों की संख्या में आके पार्टी कार्यालय के सामने धरना देकर इस्तीफा दे देंगे। उसके बाद औकात दिखा देंगे स्वर्ण की औकात बिहार में क्या है। जीतन राम मांझी को माफी मीडिया और के सामने नहीं मांगना होगा, माफी भरे सभा में मांगने को जीतन राम मांझी को, क्योंकि बहुत बड़ी बात है। आपने बिहार के पंद्रह परसेंट सवर्णों को गाली दिया है, तो नीतीश जी आप ये बात, इस बात को भी कान में रख लीजिए, जिस दिन पंद्रह परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट एक साथ हो गया ना, उस दिन आपका कुर्सी नहीं कुर्सी कहाँ फेंका जाएगा वो आपको पता चल जाएगा। आज स्वर्ण के खिलाफ जो बोला है वो बिहार में राज नहीं कर पाया है। पप्पू सिंह का हत्या हो गया सहरसा में, पुलिस ने मार के हत्या कर दिया, आज अभी तक सरकार एक्शन क्यों नहीं ली? ऐसे ना जाने कितने स्वर्णों की हत्या, कितने स्वर्ण के खिलाफ बोले हैं जीतन राम मांझी, कार्रवाई नहीं होता है। तो इससे अच्छा ना कि पार्टी के बाहर रहेंगे, हिजड़े की तरह पार्टी के अंदर रहने से अच्छा कि शेर की तरह बाहर दहाड़ते रहेंगे और उनकी औकात याद दिला देंगे कि स्वर्ण की औकात बिहार में क्या है। और आपको यह औकात याद दिला दिया था जीतन राम मांझी जी कि आपको मखदूमपुर से हार का सामना करना पड़ा था, इस बार आपको दामाद को हार का सामना करना पड़ा है, और आगे आपको यही स्थिति हो जाएगा कि आप बाढ़ जीतने लायक नहीं रहेगा, आपको मुख्यमंत्री का सपना ही छोड़ दीजिए। किसी भी काम की शुरुआत करने पहले मैं सत्यनारायण भगवान का पूजा करता हूँ, उनके जैसा हरामी नहीं करता हूँ कि सत्यनारायण भगवान को गाली देंगे।
चभर चभर जवान चलाने वाले जीतन राम मांझी इन दिनों एक बार फिर से अपने विवादित बयान के वजह से सुर्खियों में बने हुए हैं। इस बार मांझी ने खुले मंच से ब्राह्मणों के लिए जो अभद्र भाषा का उपयोग किया है, उसको लेकर पूरे ब्राह्मण समाज में खासा नाराजगी देखी जा रही है। पुतला भी दहन किया जा रहा है मांझी का और उन पर एफआईआर भी दर्ज किया गया है। देखिए, जिस तरह से खुले मन से ब्राह्मणों को उन्होंने संबोधित किया, उनको गाली दिया, उसको लेकर अब बिहार में सियासत तेज हो गई है और लगातार तमाम लोग यही मांग कर रहे हैं कि नीतीश कुमार जीतन राम मांझी पर कार्रवाई करें। अभी हमारे साथ जदयू के युवा नेता एवं सवर्ण प्रकोष्ठ के महासचिव रहे पुरुषोत्तम राज हमारे साथ हैं, बातचीत करेंगे क्योंकि पुरुषोत्तम जो है सवर्ण प्रकोष्ठ से आते हैं और जदयू जो है वो सवर्ण प्रकोष्ठ चलाती है। लेकिन जिस तरह से जीतन राम मांझी ने सवर्णों पर हमला बोला है, अभद्र भाषा का प्रयोग किया है, उसको लेकर खासा नाराजगी है। पुरुषोत्तम राज जी, आप जदयू जो हैं, जीतन राम मांझी जो है एनडीए का हिस्सा है और आप लोग जो हैं एक तरह से घटक दल है, लेकिन घटक दल में रहते हुए जीतन राम मांझी ने जिस तरह से बयानबाजी इस तरह इन दिनों में वो कर रहे हैं, पहले शराबबंदी को लेकर कर रहे थे और अब तो उन्होंने हद पार कर दी है, ब्राह्मणों को उन्होंने गाली दे दिया है, किस तरह से देखते हैं आप?
सबसे पहली बात है कि जीतन राम मांझी को अगर पांच रुपया नहीं है तो हमसे पांच रुपया लेके हम अपने मूवी पर फेविकॉल चिपका लें, क्योंकि इस प्रकार से अगर बयान देंगे जाति सूचक बात करके तो बर्दाश्त नहीं करेगा। और नीतीश कुमार को हम सीधे तौर पे कहना चाहते हैं कि अगर आप स्वर्ण प्रकोष्ठ जैसा दुकान खोल के रख लें स्वर्णों का गाली सुनवाने के लिए, तो उस दुकान को हम लोग बंद करवा देंगे। एकदम खुली चुनौती है, क्योंकि गाली सुनकर स्वर्ण प्रकोष्ठ में लोग नहीं रह सकते। अगर स्वर्ण प्रकोष्ठ रखना है, वास्तव में स्वर्णों के आप के लिए आप काम करना चाहते हैं, स्वर्ण का हितैषी बनना चाहते हैं नीतीश कुमार जी, तो आप ऐसे जीतन राम मांझी सा मूर्खों को पहले गठबंधन के ऊपर कार्रवाई कीजिए, क्योंकि वो गठबंधन धर्म का पालन नहीं कर सकता है। मैं गठबंधन में रहकर उनका गाली सुन मैं ताली बजाऊं, मैं हिजड़ा नहीं हूँ, मैं गुंगा भरा नहीं हूँ कि पार्टी में अंदर रहकर स्वर्णों के खिलाफ जो गाली देगा उसके खिलाफ हम ताली बजाएंगे, स्वर्ण के खिलाफ जो जवान लड़ाएगा उसका जवान खींच लेंगे। ये नीतीश कुमार जी को हम कहना चाहते हैं। और आज भी यही बात बोले, कल से हम लोग आंदोलन शुरू हुए हैं, तीन दिन का समय देते हैं, अगर तीन दिन तक सरकारी कार्रवाई नहीं करते जीतन राम मांझी के खिलाफ तो हम सैकड़ों की संख्या में आके पार्टी कार्यालय के सामने धरना देकर इस्तीफा दे देंगे। उसके बाद औकात दिखा देंगे स्वर्ण की औकात बिहार में क्या है जीतन राम मांझी को।
अपने ही नेता पर आप गुस्से हैं, नीतीश कुमार पर, आप कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को कार्रवाई करना ही होगा।
जाति धर्म मेरी माँ के बराबर है, जाति धर्म पे कोई गाली देगा तो वो मेरी माँ की गाली गई, तो मैं माँ को भूलकर पार्टी के साथ सपोर्ट नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे पहले जाति धर्म उसके बाद पार्टी। अगर जाति धर्म मेरे साथ है, मेरे समाज मेरे साथ है, तो पार्टी का निर्माण कर सकते हैं, लेकिन पार्टी में रहकर अपने धर्म को खिलाफ गाली दे, ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं, हम सत्यनारायण भगवान के भक्त हैं। किसी भी काम की शुरुआत करने पहले मैं सत्यनारायण भगवान का पूजा करता हूं, उनके जैसा हरामीपन नहीं करता हूं कि सत्यनारायण भगवान को गाली देंगे। आपको पूजा नहीं करना है मत कीजिए, उससे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर भरी सभा में इस प्रकार से अगर बात बोलेंगे तो ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा जीतन राम मांझी जी।
आपने कहा कि पांच रुपए का फेविक्विक खरीद ले जीतन राम मांझी और अपने जबान पर लगा ले, क्या लगता है कि जीतन राम मांझी को माफी मांगनी चाहिए पूरे ब्राह्मण?
बिल्कुल माफी माफी मीडिया और के सामने नहीं मांगना होगा, माफी भरे सभा में मांगने को जीतन राम मांझी को, क्योंकि बहुत बड़ी बात है। आपने बिहार के पंद्रह परसेंट स्वर्णों को गाली दिया है। आप जो चिल्ला के मंच पर से बोल रहे थे कि एक परसेंट दो परसेंट हम एक साथ हो जाएंगे तो सरकार के तख्ता पलट देंगे, तो नीतीश जी आप ये बात, इस बात को भी कान में रख लीजिए, जिस दिन पंद्रह परसेंट तीन परसेंट चार परसेंट एक साथ हो गया ना, उस दिन आपका कुर्सी नहीं कुर्सी कहाँ फेंका जाएगा वो आपको पता चल जाएगा। आज स्वर्ण के खिलाफ जो बोला है वो बिहार में राज नहीं कर पाया है। खासतौर पर भाजपा वाले को भी हम कहना चाहते हैं, एक प्रकार उत्तर प्रदेश में चुनाव आया है तो आप ब्राह्मणों को लुहा रहे हैं, एक तरह बिहार में जो ब्राह्मणों को गाली दे रहा है उसके साथ आप गठबंधन चला रहे हैं, ये ऐसा दोहनी रीति वाला राजनीति नहीं चलेगा। ये बिहार का स्वर्ण समाज बर्दाश्त नहीं करेगा, हिंदू समाज बर्दाश्त नहीं करेगा। आप जब हिंदुत्व की राजनीति करते हैं तो हिंदू देवी देवता के खिलाफ बोलने वाले व्यक्ति पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं?
आप सरकार में हैं, गठबंधन चलाते हैं, गठबंधन धर्म का पालन नहीं होता है। हम जैसे छोटे कार्यकर्ता के लिए गठबंधन का पालन करने का नियम बनाया गया है, ये बर्दाश्त नहीं चलेगा, क्योंकि अब भारत स्वतंत्र है और हम स्वतंत्र भारत के रहने वाले निवासी हैं, तो हमको बोलने की आजादी है और बोलेंगे भी अपने जाति धर्म के खिलाफ।
नहीं, सही बात बोल रहे हैं। लेकिन एक बात पुरुषोत्तम राज जी की, जदयू में भी कई सवर्ण नेता है, उन्होंने उनकी तरफ से अभी भी कोई बयान नहीं आया है, तो क्या वो सिर्फ सत्ता के लोभ में जो है चुपचाप बैठे हुए हैं?
वही तो बोल रहे हैं कि जिसको टिकट की चिंता है, जिसको मंत्रालय की चिंता है, जिसको सांसद की टिकट की चिंता है, वो गूंगे के बहरे की तरह हिजड़े की तरह ताली बजाए, लेकिन हम नहीं बजा सकते हैं। हमें टिकट की चिंता नहीं है, हमें सांसद बनने की चिंता नहीं, हमको विधायक बनने की चिंता नहीं है, हमें अपने समाज का एक सेवक बनने की चिंता है और समाज की रक्षा करने की चिंता है। इसलिए हमको जो भी उठाना पड़ेगा कदम उठाने के लिए तैयार है, लेकिन इसका बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
आप ये बोलेंगे कार्रवाई नहीं हुई मांझी पर तो आप लोग जो है इस्तीफा दे देंगे, जदयू कार्यालय के बाहर धरना देंगे?
बिल्कुल दे देंगे इस्तीफा। ये स्वर्ण प्रकोष्ठ जैसी झूठी संगठन में रहने से क्या फायदा जो सवर्णों को ही खिलाफ में लोग बोलते हैं। स्वर्ण समाज को हमेशा ऐसी किया जा रहा है। पप्पू सिंह का हत्या हो गया सहरसा में, पुलिस ने मार के हत्या कर दिया, आज अभी तक सरकार एक्शन क्यों नहीं ली? ऐसे ना जाने कितने सवर्णों की हत्या, कितने सवर्ण के खिलाफ बोले हैं जीतन राम मांझी, कार्रवाई नहीं होता है। तो इससे अच्छा ना कि पार्टी के बाहर रहेंगे, हिजड़े की तरह पार्टी के अंदर रहने से अच्छा कि शेर की तरह बाहर दहाड़ते रहेंगे और उनकी औकात दिया दिला देंगे कि सवर्ण की औकात बिहार में क्या है।
नहीं, सबसे बड़ा सवाल पुरुषोत्तम की, क्या सवर्ण जो है सिर्फ वोट बैंक की राजनीति के लिए है? क्या सवर्णों का सिर्फ उपयोग किया जाता है, राजनेता सिर्फ उनका यूज करते हैं?
बिल्कुल इस प्रकार का व्यवहार होगा तो उसको क्या समझेंगे, उपयोग तो किया जा रहा है इसका। जब चुनाव आता है तो सवर्ण को अलापने लगते हैं, भाजपा वाले, JDU वाले, आरजेडी वाले, सब लोग अलापने लगते हैं। यहाँ तक जीतन राम मांझी ने भी बात की थी कि स्वर्ण को, गरीब सवर्णों का आरक्षण चाहिए। क्या स्वर्ण समाज भूल गए आप? सिर्फ आप एक जात का राजनीति करते हैं, ऐसा मुख्यमंत्री बिहार को नहीं चाहिए जो जात का राजनीति करता है। आप बोलते हैं कि भूमि दे देंगे, ये कर देंगे, कॉमन शिक्षा लागू करने के लिए आप बात करते हैं बिहार में। आप अपने बेटे को कैम्ब्रिज भी पढ़ाते हैं यूनिवर्सिटी से, क्या आपके पास पैसा नहीं था कि आप दस बीस अपने समाज के लोगों को फ्री पढ़ा सकते थे? लेकिन आप नहीं पढ़ाए तो आप किसको मूर्ख बनाते हैं? अपने समाज को मूर्ख बनाएगा। समाज बुद्धिजीवी है और बुद्धिजीवी बुद्धिजीवी समाज को गाली देगा तो ये बर्दाश्त नहीं होगा। आप जहां से आते हैं ना वहां पर भारी संख्या में बुद्धिजीवी समाज है और आपको यह औकात याद दिला दिया था जीतन राम मांझी जी कि आपको मखदूमपुर से हार का सामना करना पड़ा था, इस बार आपको दामाद को हार का सामना करना पड़ा है और आगे आपको यही स्थिति हो जाएगा कि आप बाढ़ जीतने लायक नहीं रहेगा, आपको मुख्यमंत्री का सपना ही छोड़ दीजिए।
साफ तौर पर गुस्सा जो है वो देखा जा रहा है। पुरुषोत्तम राज जदयू के युवा नेता है और सवर्ण प्रकोष्ठ के जहानाबाद से महासचिव भी रहे हैं। ऐसे में जब नीतीश कुमार ने ये कह, बात कही थी कि जदयू में सवर्ण प्रकोष्ठ का भी निर्माण किया जाएगा और सवर्ण प्रकोष्ठ बना भी, लेकिन सिर्फ सवाल यही है कि क्या सिर्फ सवर्ण प्रकोष्ठ जो है वो वोट लेने के लिए बनाई गई थी? क्या सवर्णों का रक्षा करने के लिए नीतीश कुमार जी जिम्मेदार नहीं है? क्या उन पर कोई दायित्व नहीं है कि सवर्णों को जिस तरह से गालियां दी जा रही है वो खुद आगे आगे आए और जीतन राम मांझी पर कार्रवाई करे। और जिस तरह से सवर्णों को गालियां दी जा रही है, जीतन राम मांझी ने बहुत बड़ी गलती कर दी है। देखिए, जीतन राम मांझी को लगातार पूरे बिहार के सवर्णों की यही मांग है, पूरे देश के सवर्णों की यही मांग है कि जीतन राम मांझी को खुले मन से उन ब्राह्मणों से माफी मांगना होगा। ये जदयू के युवा नेता हैं पुरुषोत्तम राज, और उन्होंने साफ कहा है कि अगर जीतन राम मांझी पर कार्रवाई नहीं होती है तो ये अपने पद से सैकड़ों युवाओं युवाओं के साथ जदयू से इस्तीफा दे देंगे और जदयू कार्यालय पर धरना भी देंगे। हिजरा नहीं है, आपने कहा कि हिजरा नहीं है आप।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं हिजड़ा है, नहीं डरेंगे हम।
हाँ, डरेंगे नहीं,
हमें माँ ने जन्म इसलिए दिया है कि बेटा जाके समाज की रक्षा करो, इसलिए नहीं दिया है कि जो मेरे समाज को गाली दे उसको उसके साथ जाके पीठ थपथपाओ। हमें इस ऐसी राजनीति नहीं करनी चाहिए, हमको ऐसी राजनीति नहीं करना है।
सरकार
ऐसी राजनीति करने से अच्छा है कि दुकान चाय का खोल के बेच लेंगे, लेकिन ऐसी गंदी राजनीति हम नहीं करेंगे, कदापि नहीं करेंगे।
सरकार गिरने का डर है क्या नीतीश कुमार को?
नीतीश कुमार की सरकार गिरे या रहे, उसे अगर सरकार गिरने का डर है तो जीतन राम मांझी को तुम पाल लो, हमें इससे कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन सवर्ण, जिस दिन सवर्ण के समाज से तुम वोट मांगने आए नीतीश कुमार जी, उस दिन आपको सवर्ण औकात दिला दिया लगा कि जीतन राम मांझी बड़ा कि सवर्ण बड़ा, चुनाव में याद दिला देंगे।
चलिए देख देख सकते हैं किस तरह से गुस्सा जो है वो सातवें आसमान पर है। जदयू के युवा नेता हैं और अपने ही मुखिया नीतीश कुमार पर जो कटाक्ष है वो कर रहे हैं, अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं और साफ तौर पर कर रहे हैं कि नीतीश कुमार को जीतन राम मांझी पर कार्रवाई करना ही होगा। अब देखने वाली बात होगी कि जीतन राम मांझी पर क्या कुछ कार्रवाई होती है, लेकिन फिलहाल तमाम नेता जो है इन विवादों से बचते हुए नजर आ रहे हैं। मेरा नाम वरुण झा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।